नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? रिसेंटली हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी अलीगढ़ गए और अलीगढ़ में जाके इन्होंने Raja Mahendra Pratap Singh यूनिवर्सिटी की नींव रखी। अब यहाँ पे अलीगढ़ थोड़ा news में आ गया है। अब देखिए, इलेक्शन से पहले जो पर्टिकुलर स्टेट जहां पे इलेक्शन होने वाले हैं वहां पे कैंपेनिंग होती है। अब यहाँ पे इस पर्टिकुलर कैंपेनिंग में एक तो डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की बात की जा रही है। आपको पता है कि देश में दो मेजर डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाए जा रहे हैं, एक बनाया जा रहा है उत्तर प्रदेश में और एक बनाया जा रहा है आपका तमिलनाडु में। तो यहाँ पे इस प्रकार के स्टेटमेंट्स दिए मोदी जी ने कि अब तक अलीगढ़ तालों के लिए जाना जाता था जो कि लोगों के घरों को प्रोटेक्ट करता है, अब अलीगढ़ में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग होगी और देश को प्रोटेक्ट करेगा अलीगढ़। फिर aligarhmuslimuniversity की भी तारीफ कर रहे थे कि कल की डेट में डिफेंस टेक्नोलॉजी में रिसर्च और इनोवेशन इस यूनिवर्सिटी में होगा। अच्छा, डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के रिस्पेक्ट से यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन आपके लिए पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये जो उत्तर प्रदेश में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाया जा रहा है ना, इसके छह नोड्स हैं। वो नोड्स कौन-कौन से हैं आपको नजर आ रहे हैं। ये उत्तर प्रदेश का नक्शा है, इसमें लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट, झांसी, आगरा और अलीगढ़ भी एक नोड है। नोड का क्या मतलब हो गया? नोड का मतलब ये हो गया कि इन छह पर्टिकुलर जगहों पे डिफेंस से रिलेटेड प्रोडक्शन को आगे बढ़ाया जाएगा, डिफेंस फैक्ट्रीज को सेटअप किया जाएगा, इंडिया के रिसर्च एंड डेवलपमेंट इकोसिस्टम को डिफेंस में बढ़ा के ओवरऑल हमारी डिफेंस फोर्सेस के लिए ज्यादा प्रोडक्ट्स, ज्यादा state of the art machinery और वेपन्स बनाने की कोशिश की जाएगी। तो इसीलिए डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में उत्तर प्रदेश की छह जगहें news में है, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट, झांसी, आगरा, अलीगढ़। वो लोग स्पेसिफिकली इस इंफॉर्मेशन पे ध्यान दें जो कि यूपी पीसीएस का एग्जाम देने वाले हैं, वहां पे डेफिनेटली ये छह ऑप्शंस आपसे पूछे जा सकते हैं किसी भी फॉर्म में। अब आ जाते हैं अपने मेन टॉपिक पे, the legacy of Raja Mahendra Pratap Singh and his contribution to AMU। देखिए, Raja Mahendra Pratap Singh का नाम यहाँ पे बहुत आ रहा है और ऐसा नहीं है कि मोदी जी ने पहले इनका नाम लिया, इससे पहले योगी आदित्यनाथ भी Raja Mahendra Pratap Singh का नाम ले चुके हैं। अब इसके ऊपर पॉलिटिक्स भी बहुत है। पॉलिटिक्स ये है कि जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का इलाका है, अगर आप इस पर्टिकुलर नक्शे को देखोगे तो अलीगढ़ आपका वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में आता है। तो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में जो जाट कम्युनिटी के लोग हैं उनके वोट्स इंपॉर्टेंट होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के लिए। यहाँ पे बीजेपी पार्टी भी चाहती है कि उनके जाट कम्युनिटी के वोट्स मिले और इसी जाट कम्युनिटी के थे आपके Raja Mahendra Pratap Singh. तो अपोजिशन पार्टीज चिल्ला रही हैं कि ओवरऑल यहाँ पे सिर्फ वोट पाने के लिए ऐसा किया जा रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है। रीजन बीइंग कि Raja Mahendra Pratap Singh का जो कंट्रीब्यूशन है, इस कंट्रीब्यूशन को पढ़ने के बाद लगा कि इस पर्टिकुलर पर्सन के इन्वॉल्वमेंट को, इस पर्टिकुलर पर्सन के कॉन्ट्रीब्यूशंस को बहुत पहले ही हमें सराहना चाहिए था, लेकिन हमसे देर होगी। पर चलिए, देर आए दुरुस्त आए। ऐसा क्या किया है Raja Mahendra Pratap Singh ने कि अब हम उनके कंट्रीब्यूशन को याद कर रहे हैं। इनकी हल्की फुल्की जीवनी को समझने की कोशिश करते हैं।
देखिए, राजा महेंद्र प्रताप सिंह एक पॉलिटिकल फिगर कम, एक रिफॉर्मर ज्यादा है, एक ऐसे रिफॉर्मर जिसने इंडिया में एजुकेशन को प्रमोट किया। इन्होंने अपना खुद का घर दे दिया मथुरा में इंडिया का टेक्निकल स्कूल बनाने के लिए, इंडिया का पहला पॉलिटेक्निक बनाने के लिए। ये इनको आठ अलग-अलग भाषाएं आती थी, ये हर रिलीजन में भरोसा रखते थे। इन्होंने वर्ल्ड फेडरेशन को फॉर्म किया और उसके लिए इनको नोबेल पीस प्राइज के लिए भी नॉमिनेट किया गया था। और 1915 में वर्ल्ड वॉर के बीच में अफगानिस्तान के अंदर इंडिया की प्रोविजनल गवर्नमेंट को भी इन्होंने सेटअप किया। तो बहुत सा क्रेडिट दिया जाता है इनको। शुरुआत से बात करें तो इनका जन्म हुआ था मुरसान स्टेट, जो कि हाथरस में है, 1886 में एक जाट फैमिली में। ओके, तो ये अगर आप देखो तो जाट कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। 1909 में इनका जो घर था मथुरा में, वो इन्होंने दे दिया किसके लिए? प्रेम महाविद्यालय बनाने के लिए। प्रेम महाविद्यालय टेक्निकल स्कूल था, इंडिया का पहला पॉलिटेक्निक था। आज भी प्रेम महाविद्यालय इंटर कॉलेज आपको वृंदावन में मिल जाएगा। पहला टेक्निकल और पॉलिटेक्निक कॉलेज इंडिया का किसकी जमीन पे बना था? जहां पे इनका घर था राजा महेंद्र प्रताप सिंह का, उस जमीन पे बना हुआ है। उसके बाद आप देखो कि इन्होंने अलीगढ़ की गवर्नमेंट स्कूल से अपनी पढ़ाई की और Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh में एडमिशन लिया, और यही मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज बाद में बनेगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। वैसे तो इन्होंने अपना पूरा कोर्स पास नहीं किया यूनिवर्सिटी से, लेकिन आज भी यूनिवर्सिटी में इनको एक प्रोमिनेंट एल्यूमिनाई की तरह याद किया जाता है। ये इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल यहाँ पे डिटेल में इंफॉर्मेशन दी गई। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जो आपकी एएमयू की अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की जो मेन लाइब्रेरी है, वहां पे पोर्ट्रेट है राजा महेंद्र प्रताप सिंह की। और खास बात यह था कि जो राजा महेंद्र प्रताप सिंह के जो पिताजी थे वो जानते थे आपके सर सैयद अहमद खान साहब को। आपको पता है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के साथ सर सैयद अहमद खान एसोसिएटेड है। मैंने सर सैयद अहमद खान के बारे में आपको हिस्ट्री में खासा पढ़ाया है, लेकिन महेंद्र प्रताप सिंह के बारे में हिस्ट्री की किताबों में ज्यादा कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो इनके कंट्रीब्यूशन को यहाँ पे सराहने की कोशिश की जा रही है। फिर ऐसा यहाँ पे बोला गया है कि यूनिवर्सिटी को सेटअप करने में भी, इनफैक्ट एएमयू यूनिवर्सिटी को भी सेटअप करने में भी महेंद्र प्रताप सिंह और उनकी फैमिली का एक बड़ा रोल रहा है। काफी सारी जो जमीन है एएमयू की वो किसने दी है? तो भाई महेंद्र प्रताप सिंह और उसकी फैमिली ने दी है। कुछ कुछ तो ग्रांट के बेसिस पे दे दी थी और कुछ लीज के बेसिस पे दी थी। तो 1929 में एएमयू के लिए जमीन भी प्रोवाइड की थी किसने? राजा महेंद्र प्रताप सिंह साहब ने। 1914 में ऐसा बोला जाता है कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह इंडिपेंडेंस की स्ट्रगल में कूद पड़े। 1 दिसंबर 1915 को इन्होंने इंडिया के बाहर काबुल में बागे बाबुर नाम की जगह पे इंडिया की पहली प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई और अपने आप को उसका प्रेसिडेंट बोला और deputy prime minister, sorry prime minister बनाया मौलाना बरकतुल्लाह को। हालांकि बाद में इनके पीछे पड़ गए अंग्रेज, तो इनको भाग के जापान जाना पड़ गया। ये दुनिया भर की कंट्रीज में घूमे, जर्मनी, जापान, रशिया, वहां के पॉलिटिकल लीडर से मिले और इंडिया के कॉज को सामने रखा। इनफैक्ट ऐसा बोला जाता है कि 1919 में, 1919 में जो रेवोल्यूशनरी लीडर था सोवियत यूनियन का व्लादिमीर लेनिन, व्लादिमीर लेनिन से भी मिले। लेनिन की बॉडी आज भी प्रिजर्व करके रखी गई, उसको दफनाया नहीं गया। तो बोल्शेविक रेवोल्यूशन हुआ था 1917 में। उसके दो साल बाद 1919 में महाराज महेंद्र प्रताप साहब भी लेनिन से मिले, तो इन कंट्रीज में जाके वो इंडिया के कॉज को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे थे। और 1929 में महेंद्र प्रताप साहब ने बनाया वर्ल्ड फेडरेशन बर्लिन में, और इस वर्ल्ड फेडरेशन को बनाने के लिए 1932 का नोबेल पीस प्राइज के लिए भी इनको नॉमिनेट किया गया। इनको मिला नहीं, बट इनको नॉमिनेट किया गया था नोबेल पीस प्राइज के लिए। इनको बोला जाता था कि एक हिंदू पैट्रियट हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए जमीन दान करते हैं, वर्ल्ड फेडरेशन बनाया है इन्होंने, ओवरऑल अनऑफिशियल एनवॉय है अफगानिस्तान के। तो इनको इस प्रकार से आप कह सकते हो कि काफी इंटरनेशनल आप कह सकते हो कि एक्लेमेशन मिला। ये बड़े आश्चर्य की बात है कि इनको इंडियन हिस्ट्री में ज्यादा याद नहीं किया जाता है। उसकी एक वजह यह हो सकती है कि पॉलिटिकल सर्कल्स में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व नहीं थे। आप देखो कि केवल उन लीडर्स को इंडिया में याद किया जाता है जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ बहुत क्लोजली एसोसिएटेड थे। पाकिस्तान में उन लीडर्स को याद किया जाता है जो मुस्लिम लीग के साथ बहुत क्लोजली एसोसिएटेड थे। लेकिन जो रिफॉर्म मूवमेंट में थे ना, रिफॉर्म मूवमेंट में ज्यादा लोग फेमस नहीं हो पाए। हालांकि मैं बता दूं, राजा महेंद्र प्रताप ने महात्मा गांधी जी के साथ बहुत काम किया है। 1925 में तिब्बत भी गए और दलाई लामा से मिले। अब सर आप बोलोगे कि सर ये जा जाके कर क्या रहे थे वहां पे, तो वो वहां पे जा जाके इंडियंस की हालत को बता रहे थे दूसरी कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स को, और दूसरी कंट्रीज के सामने इंडिया के इंडिपेंडेंस के कॉज को प्रमोट कर रहे थे। इंडिया में जो लोगों के अगेंस्ट ब्रूटैलिटी हो रही थी ब्रिटिश सरकार के द्वारा, उसके अगेंस्ट इंटरनेशनल सपोर्ट जुटाने की कोशिश कर रहे थे राजा महेंद्र प्रताप, और इसी के लिए इनको नोबेल प्राइज भी दिया गया। फाइनली आप देखोगे कि 1946 में ये इंडिया वापस आए, बत्तीस साल बाद, क्योंकि 1914-1915 में अफगानिस्तान में जब इन्होंने प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई थी तो ब्रिटिशर्स इनके पीछे पड़ गए थे, तो ये देश के बाहर चले गए। 1946 हमारी आजादी से एक साल पहले ये इंडिया वापस आए और वापस आने के बाद इन्होंने महात्मा गांधी जी के साथ काम करना शुरू किया। उन्नीस सौ सत्तावन में मथुरा में जो लोकसभा इलेक्शंस हुए थे उसको राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने जीता। और मैं आपको बता दूं, ये जो 1957 के लोकसभा इलेक्शंस थे ना, इसमें हमारे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी भी खड़े हुए थे। अटल बिहारी वाजपेयी इन इलेक्शंस में हार गए थे। राजा महेंद्र प्रताप सिंह इलेक्शन जीते। इनफैक्ट अटल बिहारी वाजपेयी चौथे नंबर पे आए थे। हालांकि बहुत सारे लोगों का बोलना है कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह के कंट्रीब्यूशन को जरूरत से ज्यादा दिखाया जा रहा है। एएमयू का कैंपस तो 1000 एकड़ से ज्यादा का है, उसमें से बहुत छोटी सी जमीन महेंद्र प्रताप सिंह की फैमिली ने दी है। ऐसी तो बहुत सारी और फैमिलीज ने भी जमीन दी है, उनका नाम भी आप बताने लगो। तो इस प्रकार की भी पॉलिटिक्स शुरू हो गई। बट डेफिनेटली सिर्फ जमीन देने के लिए यहाँ पे महेंद्र प्रताप सिंह जी के नाम को नहीं लिया जा रहा है। ओवरऑल इंडिया के कॉज को इन्होंने अपने ही प्रकार से प्रमोट किया है। इन्होंने रेवोल्यूशनरी टेररिज्म में पार्टिसिपेट नहीं किया। At the same point of time ये इंडियन नेशनल कांग्रेस की पॉलिटिक्स में भी इतना इन्वॉल्व नहीं थे। ये पूरी दुनिया में घूम के ओवरऑल इंडिया के कॉज को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे थे, साथ साथ एजुकेशनल रिफॉर्म्स को लाने की कोशिश कर रहे थे। तो इंडिया की खराब हालत को सुधारने के लिए इनका तरीका अलग था, बस वो तरीका थोड़ा पॉलिटिकल नहीं था, इसलिए आज की डेट में ये इतने फेमस नहीं है।
तो एक छोटी सी हमने बायोग्राफी यहाँ पे राजा महेंद्र प्रताप जी के बारे में बात की है। Thank you for watching. I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल यहाँ पे जानने को मिला हो। वो जो डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बन रहा है यूपी में, उसके छह जो जगह है वो याद रखिएगा, यूपी पीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट। और एक बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ राजा महेंद्र प्रताप सिंह की डिस्कस कर ली। I hope इस प्रकार की वीडियोस आपको हेल्पफुल लग रही हो। आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपने व्यू पॉइंट दे सकते हैं। कमेंट करके, वीडियो को लाइक करके वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ाइए। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे दिया हुआ और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। Have a great day friends, good bye, take care.